खेसारी लाल यादव किसी भी राइटर का लिखा हुआ गाना लेकर आ जाएँ, वो गाना आने से पहले या आने के बाद विवाद में उसका जाना तय होता है और कब खेसारी लाल यादव के किसी भी गाने के साथ ये होना पहले से ही निश्चित हो जाता है। खेसारी पर ये कलंक हर बार लगता है कि खेसारी चोर हैं। खेसारी लाल यादव हम जैसे गरीब सिंगरों को ऐसे प्रताड़ित करेंगे, टॉर्चर करेंगे, परेशान करेंगे, हम लोगों का हक मारेंगे तो हम लोग एक दिन उनके नाम पर सुसाइड कर लेंगे और हम लोगों की मौत के जिम्मेदार खेसारी लाल यादव होंगे। तो बता दें कि उनका कहना है कि मेरे पास सारे सबूत हैं, प्रॉपर उन्होंने प्रूफ दिखाया कि मैंने इस गाने को 14 जनवरी 2023 में रिकॉर्ड किया था। अब खेसारी लाल यादव के जो प्रशंसक हैं उनका अपना दावा है कि खेसारी लाल यादव ने भी इस गाने को साल भर पहले यानी सितंबर 2023 में शूट कर लिया था। ऐसे में ये कहना बहुत मुश्किल हो रहा है कि कौन किसका गाना चुराया है। लेकिन तीन दिन पहले खेसारी लाल यादव अपना एक नया गाना लेकर आते हैं। तीन दिन के अंदर गाने पर तीन मिलियन से ज्यादा व्यूज भी आ चुका है। लेकिन बात जब खेसारी लाल यादव के किसी भी नए गाने की होती है और वो गाना विवाद रहित रह जाए, ऐसा हो जाए, तो खेसारी लाल यादव पर जो एक धब्बा है चोरी का वो खत्म ही हो जाए। लेकिन ऐसा कभी होता ही नहीं है। खेसारी का एक नया गाना रिलीज होता है और उस गाने के रिलीज होने के बाद अभी उस गाने को लेकर माहौल खत्म भी नहीं हुआ था कि एक दिन पहले एक गायक सामने आता है जो खेसारी पर यह आरोप लगाता है कि इस गाने को मैंने आज से साल भर पहले ही रिकॉर्ड कर लिया था, ये गाना मेरा है और इस गाने को चुराकर खेसारी लाल यादव ने अपनी आवाज में गा दी है। हम बात कर खेसारी लाल यादव किसी भी राइटर का लिखा हुआ गाना लेकर आ जाएं, वो गाना आने से पहले या आने के बाद विवाद में उसका जाना तय होता है। और कभी-कभी तो ऐसा लगता है कि खेसारी लाल यादव के गानों के साथ जानबूझकर कंट्रोवर्सी की जाती है ताकि खेसारी के गानों पर इसका असर पड़े और खेसारी के गानों पर व्यूज बढ़ सके। अब ये सारी बातें हम कहने पर मजबूर इसलिए भी हैं क्योंकि हम आपको कुछ दिन पहले ही खेसारी के एक नए गाने को लेकर बातचीत की थी और आपको बताए थे कि खेसारी के उस गाने पर खेसारी के करियर के शुरुआती दिनों में साथ देने वाले महेश परदेसी ने कैसे खेसारी के राइटर पर आरोप लगाया था कि ये गाना चोरी का है और कृष्णा बेदर्दी ने इस गाने को चुराकर खेसारी से थोड़ा बहुत गाने में फेर बदल करके गवा दिया है। हालांकि वो मामला अभी चल ही रहा था, सोशल मीडिया पर विवाद चल ही रहा था, तभी अचानक से तीन दिन पहले खेसारी का एक नया गाना रिलीज होता है और उस गाने के रिलीज होने के बाद अभी उस गाने को लेकर माहौल खत्म भी नहीं हुआ था कि एक दिन पहले एक गायक सामने आता है जो खेसारी पर यह आरोप लगाता है कि इस गाने को मैंने आज से साल भर पहले ही रिकॉर्ड कर लिया था, ये गाना मेरा है और इस गाने को चुराकर खेसारी लाल यादव ने अपनी आवाज में गा दी है। हम बात कर रहे हैं आरा के रहने वाले आशिक अरविंद यादव करके एक गायक हैं, छोटे गायक हैं। उनका कहना है कि हम लोग जैसे तैसे पैसा इकट्ठा करके अपना एक गाना लाते हैं और अभी उस गाने से मेरी कमाई भी नहीं हुई थी और पाँच सौ रुपए भी हम उस पैसे से नहीं कमाए थे। इतने में ही खेसारी लाल यादव आते हैं और मेरा गाना उठाते हैं और अपनी आवाज में गा देते हैं और गाने का क्रेडिट किसी और को दे देते हैं। उस राइटर का कहना है कि हम लोग गरीब परिवार से संबंध रखते हैं, हम लोगों के पास खेसारी जैसा पैसा भी नहीं है और अगर खेसारी लाल यादव हम जैसे गरीब सिंगरों को ऐसे प्रताड़ित करेंगे, टॉर्चर करेंगे, परेशान करेंगे, हम लोगों का हक मारेंगे, तो हम लोग एक दिन उनके नाम पर सुसाइड कर लेंगे और हम लोगों की मौत के जिम्मेदार खेसारी लाल यादव होंगे। इसके अलावा आपको बता दें कि उनका कहना है कि मेरे पास सारे सबूत हैं, प्रॉपर उन्होंने प्रूफ दिखाया कि मैंने इस गाने को 14 जनवरी 2023 में रिकॉर्ड किया था। अब खेसारी लाल यादव के जो प्रशंसक हैं उनका अपना दावा है कि खेसारी लाल यादव ने भी इस गाने को साल भर पहले यानी सितंबर 2023 में शूट कर लिया था। ऐसे में ये कहना बहुत मुश्किल हो रहा है कि कौन किसका गाना चुराया है, लेकिन खेसारी लाल यादव के किसी भी गाने के साथ ये होना पहले से ही निश्चित हो जाता है। खेसारी पर ये कलंक हर बार लगता है कि खेसारी चोर हैं और खासकर वो छोटे कलाकार जो सच में पैसे के अभाव में बड़ी मुश्किल से अपना एक दो गाना, अपना एक दो एल्बम रिलीज कर पाते हैं, उन गायकों का खेसारी को लेकर एक बहुत बड़ा आरोप रहता है कि खेसारी गरीब गायकों का गाना चुराते हैं, छोटे गायकों का गाना चुराते हैं जो अपने सर्वाइवल के लिए जैसे तैसे एल्बम निकाल रहे हैं ताकि उनकी कुछ कमाई हो सके। आप गौर करिएगा, पवन सिंह पर ऐसे आरोप बहुत कम लगते हैं और जब बार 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 किसी कलाकार पर इस तरीके का आरोप लगने लगता है तब सच में इंसान कहीं ना कहीं ये सोचने पर मजबूर हो जाता है कि क्या वाकई खेसारी लाल यादव और उनकी टीम के लोग चोरी करते हैं, क्या वाकई एक छोटे कलाकारों का हक मारते हैं। और ये शायद पहली दफा हुआ होता तो एक बार हम भी ये कहने में संकोच करते, लेकिन हम इतनी बेबाकी से इसलिए भी कह पा रहे हैं क्योंकि हम जब से खेसारी लाल यादव को देख रहे हैं, जब से इस इंडस्ट्री को समझ रहे हैं, तब से हमने यही नोटिस किया है कि खेसारी लाल यादव का कोई गाना आने वाला होता है या फिर आ चुका होता है, उसके एक से दो दिन के अंदर खेसारी का गाना निश्चित रूप से विवाद में आता ही है। और तीन दिन पहले आए हुए खेसारी का एक नया गाना हिलौले बाड़ू नीलम गिरी के साथ आया है और ये गाना एक बार फिर से विवादों के बीच घिरा हुआ है। अब अब आप पर छोड़ते हैं, आप अपनी राय बताइए कि आपको क्या लगता है, क्या वाकई खेसारी लाल यादव ने छोटे कलाकार और आशिक अरविंद यादव का गाना चुराया है या फिर ये गाना खेसारी का खुद का है। इसी के साथ वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। धन्यवाद।